हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने TRADERS BAR STOCK MARKET YouTube channel में। जो लोग फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं ना, सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी जिससे क्या है कि कोई भी वीडियो ना ऑल जब सेलेक्ट कर दीजिएगा ना, जैसे वीडियो डालेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा, ठीक है। तो इसका ध्यान रखिएगा। चलिए आज हम चलते हैं और आपको जैसे पता है और कुछ नए हमारे साथ साथी जुड़े हैं, कई हैं, तो उनका भी स्वागत करते हैं अपने TRADERS BAR यूट्यूब चैनल पे। साथ ही उनका मतलब डाउट दूर कर देते हैं कि भाई मैं सिर्फ ETF के रिलेटेड वीडियो बनाता हूं, जिसको एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड बोलते हैं, जो कि एक गुलदस्ता है। स्टॉक इट मीन्स एक फूल, और फूल का जब इकट्ठा समूह है तो उसको गुलदस्ता कहते हैं। तो वही समझिए ऑन ग्राउंड ETF है। जिस तरह किसी के शादी में जाते हैं तो एक गुलाब का फूल लेके जाइएगा तो कैसा लगेगा? बहुत ख़राब लगेगा, लगेगा कि गर्लफ्रेंड थोड़ी है, <laughs> उल्टा मार हो जाएगा। तो उसको हम लोग बुक्के देते हैं, उसको हम बेली चमेली और पता नहीं क्या क्या फूल लगा के एक फर्स्ट क्लास मतलब मनमोहक गुलदस्ता बना देते हैं, है ना। तो उसी तरह इस मार्केट में ETF जो है एक गुलदस्ता है। देखिए दोस्तों, अगर कोई पुराने हैं ना जिनको जल्दबाजी है तो वीडियो मत देखिए, क्लियर है, क्योंकि इस वीडियो में ऐसा कुछ नहीं मैं बताऊंगा जो मैं पहले नहीं बताता हूं। लेकिन जो नए हैं ना उनके लिए रिक्वेस्ट है कि वो इस वीडियो को कंटिन्यू देख ले, जिससे क्या है कि उनका व्यू क्लियर हो जाए, उनको समझ में आ जाए कि इसमें ट्रेडिंग कैसे करते हैं, इसमें स्विंग ट्रेडिंग कैसे करते हैं, इसमें निवेश कैसे करते हैं और लॉन्ग टर्म निवेश कैसे करते हैं, ठीक है। तो गुलदस्ता हम जब देते हैं तो देने वाले को भी अच्छा लगता है, लेने वाले को भी अच्छा लगता है और आस पड़ोस सबको अच्छा लगता है, साथ में फोटो सेशन भी होता है। उसी तरह ये ETF एक गुलदस्ता है जिसमें हर स्टॉक है, जिसमें आपको बैंक का भी मिल जाएगा, फाइनेंशियल भी मिल जाएगा, ऑटो का भी मिल जाएगा, event F M G, C P S C, cold oil को मतलब सब कुछ, ओ एन जी सी, दवाई दारू सब का इसमें मिल जाएगा, ठीक है। बात समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ऐसा जो समूह है ये पहले म्यूचुअल फंड करता था, ठीक है, उसमें सीईओ बैठाता था और वो म्यूचुअल फंड करता था। तो म्यूचुअल फंड का क्या है ना, चार्ज ज़्यादा है भाई, सीईओ है, एनालाइज करेगा और बीट किसको करेगा, इंडेक्स को। इंडेक्स बोले तो अपना NIFTY50 या बैंक बी सेंसेक्स, इसी को वो बीट करता है और उसके बाद मूछ पे ताव लगा के बोलेगा कि भाई मैंने तो इंडेक्स को बीट कर दिया है। और तो इसीलिए शायद सरकार का या फिर जिसका भी हो, सेबी ने बहुत अच्छा एक लोअर मिडिल क्लास लोगों के लिए एक सिस्टम चालू किया है जिसको ETF कहते हैं। और ऐसा नहीं, ETF पहले भी था लेकिन बहुत कम था, लेकिन इधर दो तीन साल में इतना अच्छा निकला है ना कि मैं स्टॉक को भूल के ETF में आ गया हूँ। और इसलिए मैं आप लोगों को ETF के रिलेटेड ही वीडियो लाता हूँ, ETF का मूविंग के रिलेटेड पर डे के हिसाब से मार्केट पे भी, वही मैं इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं। नीचे ढेर सारे वीडियो हैं तो, और प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लीजिएगा। कोशिश करता हूँ कि प्लेलिस्ट आप लोगों को समझने लायक बना दूँ। देखिए मैं कोई ऐसा नहीं है कि कोई मैं बहुत बड़ा यूट्यूबर हूँ या बहुत बड़ा एनालाइज हूँ या सेबी के द्वारा पता नहीं क्या क्या होता है सरकारी महकमा में, ऐसा कुछ नहीं हूँ। मैं आपके जैसा एक आम व्यक्ति हूँ। ऐसा भी नहीं है कि मैं कोई सीए कोर्स बहुत बड़ा क्वालिफाइड कर लिया हूँ, क्योंकि बहुत बड़ा सीए रहता तो आप लोगों को न्यूज़ चैनल में बैठ के बोलता ये शेयर खरीद लो, खरीदवाता और जो पहले वाले क्लाइंट है पेड वाले उनको बिकवाता। देख रहे हैं ना, भारत का सबसे बड़ा I P O I P O Paytm लुटवा दिया सब लोगों को। तो भैया वो सी ए है, बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग हैं भाई, पैसा खर्चा करके पढ़े हैं तो आज कमा रहे हैं। तो भाई यहाँ तो कमाने का कोई मतलब ही नहीं है, यहाँ तो बस इतना मतलब है कि भाई लोगों का जो पैसा है वो बच जाए। और दोस्तों आप लोगों को मैं ये क्लियर बताता हूँ, मैं आपको ऐसा नहीं है कि जो नए लोग आए हैं और कल वो करोड़पति बन जाएंगे, अरबपति बन जाएंगे या हज़ारों कमाने लगेंगे। अगर ऐसा सोच के आए हो ना सर, तो आप मेरे चैनल से जा सकते हो, मैं आपको मना नहीं करूँगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसा कुछ नहीं मिलेगा जिससे आपको तुरंत रातों रात आप अमीर बन जाएंगे और अपना भविष्य सुधार लेंगे। ऐसा यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ तो बस इतना मिलेगा कि आपको डूबने से बचा लेंगे। कमाना आपको है, लगाना आपको है, कमाना आपको है। हाँ, डूबोगे तो मैं बता बचा लूँगा, दौड़ना आपको है, रेस में भाग लेना आपको है। हाँ, इतना बता देंगे कि ये ये ऑप्टिकल सामने आ रहा, बचने का तरीका बता देंगे। इससे ज़्यादा सर मैं नहीं कुछ कर पाऊँगा। जो फैक्ट है वो मैं बहुत साधारण शब्दों में आपको बता रहा हूँ, और ना मैं किसी से कुछ लेता हूँ और ना मैं किसी को कुछ ज्ञान के अलावा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, जो बात है ना क्लियर है। जो नए साथी इस चैनल पे जुड़े हैं ना, तो हो सकता है कि उनको कहीं ऐसा लग रहा हो कि इसमें कोई एटम बम है, कोई फलाना बम है, तो भैया ऐसा कुछ नहीं है। सिंपल चैनल है, सिंपल स्ट्रेटजी है, उसी स्ट्रेटजी को मतलब हम करते हैं। एक कहावत सुने ही होंगे कि करत करत अभ्यास जन्मत हो सुजान, और असरित आवत जात से सिरपत परत निशान। तो सेम एज इट इज है भाई। अच्छा, कोई मद्रासी भी है मेरे में, बंगाली भी है, तो कोई नहीं, सब समझते हैं, इतना तो पता ही है कि किसी भी काम को लगातार करते रहने से वो काम जो है ना आपका अपना हो जाता है। वो काम में आप इतने परफेक्ट हो जाते हो ना कि उसका जो पीएचडी किया हुआ है ना वो भी आपके सामने पानी मांगेगा। बात क्लियर हो रहा है? तो भैया बस मैं इतना जानता हूँ कि मैं अगर लोअर मिडिल क्लास को ना प्रॉफिट बुक करना सिखा दूँ ना, सिर्फ प्रॉफिट बुक करना ही सिखा दूँ, तो आने वाला समय में ना इनका पैसा कोई नहीं छीन सकेगा और ना कोई इनको बुर्बक बना सकेगा बैठ के। नहीं तो ससुरा बुर्बक बनाने के लिए ना कई लोग कोट टाई लगा के बैठे हुए हैं, ठीक है, तिलक चंदन धारी सब बैठे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को मैं बहुत क्लियर व्यू में समझा रहा हूँ। अब आते हैं, क्योंकि देखिए इसमें जो लोग के पास पैसा है उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि वो पैसा उनका है, बहुत मेहनत से कमाए हैं और बहुत मेहनत से मार्केट में बनाए हैं। इस मार्केट में सबसे पहले आपको एक डीमेट अकाउंट खोलना है। मेरे जो लिंक दिए हैं उससे खोल खोलिएगा भैया, सौ डेढ़ सौ रुपया मेरे को मिलेगा, क्लियर बोल रहा हूँ। बाद में ही नहीं कि मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ इतना है कि मेरे से खोलिएगा तो कभी भविष्य में कोई प्रॉब्लम होता है तो मैं बोल सकता हूँ कि सर ये मेरे लिंक के थ्रू खुला हुआ है, तो इसमें इस प्रकार की समस्या हो रही है, तो आप इसको सॉर्ट आउट करिए। तो क्या है ना कि एक आदमी अपना फरियाद बोलता है, आप ही देख लीजिए, मान लीजिए पुलिस किसी को पकड़ के ले गया या कोई पुलिस के पास कंप्लेन गया, तो पुलिस क्या एक्शन लेगी, उसको कैसा बिहेव करेगी, ये आप लोगों को पता है। और उसी जगह कोई दूसरा आदमी आएगा, पुलिस से बात करेगा, भाई देखो वो आदमी जो है वो आदमी ठीक है, फलाना है ढिकाना है, तो पुलिस भी बोलेगा हाँ यार बंदा तो लगता है ठीक है, तभी तो इसके लिए चार आदमी आके बोल रहा है। तो ये आपको मोरल सपोर्ट मिलेगा और कुछ नहीं है भाई। ऐसा नहीं है कि मैं पच्चीस वीडियो आपको कोई लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, सारा लिंक <laughs> सारा प्लेलिस्ट में है, आप लोग घूमते रहिए और देखते रहिए, ठीक है। तो और कुछ नहीं है। तो इस मार्केट में आने के लिए सबसे पहले आपको डीमेट अकाउंट खोलना है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर डीमेट अकाउंट कितना खोले, एक खोले हुए, भैया कम से कम डीमेट अकाउंट तीन से चार खोलिए।
कोई दिक्कत नहीं है, एक पैन कार्ड पे भी खुल जाता है। अगर शादी शुदी हो गया है तो वाइफ के नाम पे खोलिए, इससे क्या है कि पत्नी को भी <laughs> आप पे थोड़ा भरोसा होगा कि हाँ भाई मेरे नाम पे पैसा करता है, तो लाइफ में पार्टनरशिप में भी अच्छा रहेगा। बच्चे हैं तो बच्चे के नाम पे खोल दीजिए, अदरवाइज आप अपने नाम पे भी खोल सकते हैं और अलग अलग ब्रोकरेज हाउस में खोलिए, जो मैं खोल रखा हूँ, ठीक है। तो इसका क्या रीज़न है वो मैं आपको आने वाला वक्त में बता देता हूँ। अब हम आते हैं दोस्तों यहाँ, कहाँ एक सिंपल ले लिया क्या, NIFTY50, ठीक है। अब NIFTY50 के बारे में आज के डेट में किसी भी बच्चे को भी बताने की जरूरत नहीं है कि NIFTY50 क्या है। NIFTY50 एक इंडेक्स है जिसमें 50 STOCK रहता है भारत देश का, जो कि सब अपने आप में मजबूत रहता है। NIFTY50 में आने का मतलब ये होता है कि उसमें लिक्विडिटी बढ़ जाती है, मतलब फॉरेन का जो इन्वेस्टर है ना वो भी सबसे पहले NIFTY50 के अंदर कितने STOCK आते हैं उसको वॉच करता है और उसी में पैसा लगाता है। जो STOCK NIFTY50 में नहीं है उसमें वो जल्दी पैसा लगाने नहीं जाता है, क्योंकि उसको लगता है कि जिस देश का सेबी इस पर भरोसा नहीं कर रहा तो वो क्यों करे। बात समझ में आ रहे हैं? चाहे उसमें आप वी मार्ट, डी मार्ट जो भी है और कई बहुत अच्छे STOCK हैं, तो उस मतलब कुछ भी आप समझ गए होंगे मेरी बात। तो इसलिए NIFTY50 में वो STOCK का होना अनिवार्य रहता है जिसमें लिक्विडिटी है। और ETF जो है वो टॉप टेन NIFTY50 के STOCK पे पैसा लगाता है। मतलब पचास तो एक हो गया जो पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार STOCK में, उसमें पचास जो है उस पर कौन लगा, NIFTY50 होता है, ठीक है, जो पचास पे पाँच हज़ार में। और ये पचास में भी दस STOCK जो हो गया उसको उस पर जो है बड़ा अमाउंट ETF लगाता है। ऐसा नहीं है कि उसके बाद नहीं लगाता, उसके बाद भी लगाता है, पाँच दस परसेंट रखता है वो, उसका आप देख लीजिएगा होल्डिंग में जो मैं दिखाता हूँ तो पता चल जाएगा, ठीक है। सिंपल तरीका से बता रहा हूँ, इस चीज़ को आप लोग समझ लीजिए तो भविष्य में आपको आसानी होगा, और नहीं समझिएगा तो फिर दोबारा वीडियो बना दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है कि कुंभ का मेला है कि नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं कि NIFTY50 में पचास STOCK और जो ETF है वो दस पे, बस यही थंब रूल है, यही मेन फंडामेंटल है। तो हम लोग ETF पे, अब आप कोई भाई बोलते हैं कि सर निफ्टी कोई STOCK है मान लीजिए टूट जाता है जो कि NIFTY50 में था, तो क्या ETF में असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? भाई हंड्रेड परसेंट असर पड़ेगा, सुनिए मेरी बात, हंड्रेड परसेंट असर पड़ेगा और हंड्रेड परसेंट नहीं असर पड़ेगा, दोनों बात है। तो आप बोलेगा सर ये तो कंफ्यूजन हो गया। भैया कंफ्यूजन नहीं है, इसको समझने का कंफ्यूजन। अब देखिए मान लीजिए आज के डेट में रिलायंस है, सपोज करिए रिलायंस है, इसका परफॉर्मेंस खराब हुआ, क्लियर, क्वार्टर में हुआ, तो क्या होगा NIFTY50 में इसको अभी इसका वेटेज जो है एक नंबर पे है, जैसे टीसीएस का था दो नंबर पे था, अभी पाँच छः पे चला गया, तो NIFTY50 टूट गया क्या? टीसीएस भले कम हो सकता है, NIFTY50 नहीं टूटेगा। अब मेरा बात समझने का कोशिश करिएगा। मान लीजिए रिलायंस ही है, भारत का सबसे बड़ा है ना, अभी ये इसी को पकड़ लेते हैं, दूसरे को क्या पकड़ना, छोटा मोटा को आप लोग खुद समझ लीजिएगा। मान लीजिए खराब होता है, ठीक है, तो खराब होता है तो सही बात है NIFTY50 डाउन होगा, होगा ना। अब NIFTY50 में जो उनचास STOCK है, अगर ये अच्छा करेगा, इस ये मान लीजिए पाँच परसेंट डाउन हुआ और ये उनचास STOCK मिलके पच्चीस परसेंट अच्छा किया, तो अब बताइए NIFTY50 बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो बीस परसेंट NIFTY50 बढ़ेगा। क्लियर। अब इसमें क्या होता है, अब मान लीजिए कि आपका तो टॉप फाइव में लगा हुआ है, ठीक है, ए, सॉरी टॉप टेन में लगा हुआ है ETF में, तो सर अब उसमें कैसे हो हम कवर करेंगे, तो उसके लिए हम बता देते हैं। मान लीजिए ये एक नंबर पे है, तो इसमें ज़्यादा वेटेज है, तो ETF में ये असर करेगा, ठीक है, असर करेगा। लेकिन इसका जो नौ है ये पाँच परसेंट डाउन हुआ और नौ मिला के पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे दिया, तो भैया ये आपको दस परसेंट का ETF रिटर्न दे देगा।
उसके बाद भी खराब करता है तो ये NIFTY50 में एक नंबर का पोजीशन छोड़ देगा, दो नंबर पे आ जाएगा। क्लियर है? उसके बाद भी खराब करता है तो तीन नंबर पे फिर खराब क्वार्टर करता है तो उसको दस, ग्यारह, बारह और उसको नीचे करता चला जाएगा। जैसे दस के नीचे गया तो NIFTY50 में बड़ा लिक्विडिटी दस STOCK पे होता है, क्योंकि उसमें ETF का होता है, ठीक है, एक्सचेंज ट्रेडिंग फंड बोले ना, गुलदस्ता बनता है तो दस गो फूल मिला के बनता है मोटा मोटी, बाकी बाद में वो चिड़िया फूल लगा दिए वो अलग बात है। तो ज़्यादा सीरियस तो नहीं हो गए, मैं, मैं, मैं थोड़ा सा फास्ट वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये दस में मेन ETF का होता है, तो क्या होगा, जैसे नीचे आएगा तो धीरे धीरे NIFTY50 क्या है, इसको ऑटोमेटिकली नीचे कर देगा, चल भाई नीचे, और जो अच्छा कर रहा है उसको ऊपर कर देगा। तो ETF से जो बड़ा अमाउंट मान लीजिए बीस परसेंट जा रहा था उस पर, किस पे, रिलायंस पे, ETF से बीस परसेंट, एक सपोज अनुमान हम बता रहे हैं, ठीक है, इसको आप वो मत समझ लीजिए, बीस परसेंट जा रहा है तो अब एक नंबर से पोजीशन दो नंबर में हो गया, अब दो नंबर में जा रहा है पंद्रह परसेंट, ठीक है, तो बीस परसेंट का अब तो इसको नहीं ना मिलेगा। अब जो एक नंबर में आया है, मान लीजिए ये H D F C bank ही है, तो इस पर लग जाएगा, और ये पंद्रह पे आ गया, ठीक है, अब पंद्रह में भी उसका अगर परफॉर्मेंस सही नहीं रहा तो तीसरा में चला जाएगा। जैसे जैसे NIFTY50 से वो नीचे जाएगा उसी तरह ETF से भी वो नीचे की तरफ उसमें परसेंटेज लगना शुरू हो जाएगा। तो अब आप बताइए, ये काम कोई आदमी नहीं करता है, ये ऑटोमेटिक सिस्टम करती है। तो भैया आदमी पे भरोसा मत करिए, सिस्टम पे भरोसा करिए, यही मेरा आप लोगों से कहना है। तीसरी बात कि STOCK टूट जाएगा, STOCK जो है आज पाँच हज़ार चाहे कुछ भी चल रहा है वो पाँच रुपया हो जाएगा, लेकिन ETF का अगर गलती से, चाहे इंडेक्स का पकड़ लीजिए, ETF पकड़ लीजिए, अगर ETF अगर ये पचास रुपया चल रहा है ना तो ये पाँच रुपये नहीं होगा, ये टूट सकता है, ये कभी नहीं टूट सकता, ठीक है। इंडेक्स कभी नहीं टूट सकता है, NIFTY50 कभी नहीं टूट सकता है। और NIFTY50 का जो टेन टॉप ETF रहते हैं उसी पे STOCK रहते हैं, उसी पे ETF का कार्रवाई करता है। तो ये चीज़ मेरे हिसाब से आप लोगों को क्लियर हो गया है कि ETF क्या है और इसकी कार्रवाई कैसे होती है। कोई STOCK खराब भी हो जाता है तो ETF कितना गिरता है, कितना बढ़ता है, क्लियर है। तो इसको, इसको आप समझ जाइए, ठीक है। तो इसलिए मैं इतना लंबा चौड़ा प्रवचन आप लोगों को दिया हूँ कि समझने के लिए, ठीक है। तो मेरी तरफ से मैंने कोशिश किया है, हो सकता है कि मैं उतना सक्सेस हूँ ना हूँ अलग बात है, तो मैंने एक जस्ट कोशिश किया। अब मान लीजिए हम निपॉन इंडिया का है, NIFTYBEES है, जो NIFTY50 के टॉप टेन पे करता है, इसकी लिक्विडिटी जाके देख लीजिए लाखों में है, करोड़ों में, मतलब लाखों में चलता है वॉल्यूम, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता, बाई सेल कभी भी करिए। चलिए वो एक अलग टॉपिक है। अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे। सर आप बोलते हैं कि NIFTYBEES में तीन परसेंट, तीन परसेंट, ठीक है, तीन परसेंट में बाई सेल। अभी आप लोगों को बाई सेल बताने से पहले मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि लोग बोल रहे थे कि सर मेरे पास बड़ा अमाउंट नहीं है, मैं कैसे करूँ। तो उनके लिए एक सलाह है कि आपके पास बड़ा अमाउंट लेके जो इस मार्केट में आता है वो बड़ा अमाउंट इस मार्केट को दे के चला जाता है। ये मार्केट का दस्तूर है, नहीं पता है तो कुछ किताबें पढ़ लीजिए, कुछ उदाहरण देख लीजिए, और बाद में मार्केट को कोसने के अलावा कुछ नहीं रहता है। जो इस मार्केट में धीरे धीरे करके आता है वही इस मार्केट के टॉप तक भी जाता है, ठीक है। चाहे मैं वॉरेन बफे हो या कोई भी हो, मोतीलाल ओसवाल का भी देख लीजिए, रामदेव का भी देख, जो भी हो, एक्स वाई जेड, मैं नाम नहीं बोलना चाह रहा हूँ, बस आपको भी पता है, जो कहीं भी किसी भी क्षेत्र में जो बड़ा लेके आता है ना, सोचता है कुछ बड़ा कर देंगे तो कुछ नहीं होता, वो उल्टा दे के चला जाता है और कुछ नहीं होता है, ठीक है।
तो इसलिए सबसे पहले आप ना अपने मन से ये भावना हटा दीजिए कि मेरे पास अमाउंट बड़ा है कि छोटा है। सबसे पहले जो भी मेरे भाई आए हैं, चाहे वो कितना भी पैसा लेके आए हैं इस मार्केट में, अकाउंट खुल गया, अब आपको ना स्टॉक देखना है ना ऑप्शन चेन देखना है। ऑप्शन चेन देखने से अच्छा भैया जाके ना परिवार के साथ ना कहीं खा पी लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है, वो आपको सुख देगा। मत ऐसे बर्बाद करने आइए। बाकी आप करिए, आपका मर्जी है, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, क्योंकि ऑप्शन चेन में भी कई लोगों का रोजी रोटी चल रहा है, मेरे चलते उनका नुकसान ना हो, तो इसका भी <laughs> ध्यान रखना है। कई हैं लोग भटकने वाले, भटकेंगे, ठीक है, बाद में घूम के यहीं आना है, क्योंकि कितना देर बाहर का खाना अच्छा लगता है, खाना फिर लास्ट में घर का ही अच्छा लगता है, ठीक है। तो इसीलिए शांति से खाया हुआ खाना शरीर में लगेगा, अदरवाइज आपको पता है। तो ये मेरा जो टॉपिक था पैसे का। तो आप क्या है, सबसे पहली बात जो कहावत हम लोग बचपन से सुने आए हैं कि बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, ठीक है। कुम्हार कोई भी घड़ा को ऐसे नहीं बना देता है, उसको भी कितना थोड़ा थोड़ा करके मेहनत करते करते वो फाइनली कोई आकार लेता है। तो उसी तरह कोई भी फाइनेंशियल अचीवमेंट किसी ने पाया है तो वो भैया ऐसे तुरंत नहीं पाया, उसने हर मोड़ पे अपना पेशेंस, अपना क्षमता, अपना सोच और अपना दिमाग को अस्थिर रखा होगा, स्थिर रख के आगे बढ़ा होगा, तभी आज जाके वो फाइनेंशियल मुकाम पे पहुंचा होगा, चाहे कोई भी हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो, हमको नहीं पता है। बात समझ में आ रहा है? तो इस मार्केट में आप आए हो, अच्छी बात है, जोश है, उमंग है, इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप जाके कुछ भी करने लगो, ठीक है। उसको सही जगह पोटेंशियल के साथ लगाइए, आपको अच्छा इसमें बेनिफिट्स होगा। अब हम आते हैं कि ठीक है सर आप बोल रहे हैं तो हम आ गए, तो भैया आप ना हर महीना देखिए जो नौकरी पेशा लोग हैं, नौकरी पेशा समझ गए किसको बोलते हैं, जो नौकरी पेशा है, जो नौकर है, मैं भी नौकर हूँ सर, ठीक है। हर आदमी, मैं नहीं बोलूँगा कि नौकर है, लेकिन नब्बे परसेंट आदमी नौकर है, दस परसेंट बिजनेसमैन है, और दस परसेंट बिजनेसमैन चाहे वो रेडी वाला हो, गोलगप्पा वाला हो, या फिर टाटा कंपनी का मालिक हो, या फिर धीरूभाई अंबानी हो, दस परसेंट आदमी नब्बे परसेंट नौकर को पैसा देता है। ये बात आप समझते हैं, नहीं समझते तो आज समझ लीजिए कि नब्बे प्रतिशत चाहे आईपीएस जो भी हो, कोई भी हो भारत सरकार का, उसको पैसा कहाँ से मिलता है? वो दस परसेंट बिजनेसमैन से, अदरवाइज उनको पैसा कहीं से नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अब आप लोग शायद समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इतना कह के मैं अपनी वाणी को समाप्त नहीं करूँगा, आपको पूरी डिटेल बताऊँगा, ठीक है दोस्तों। अब हम आते हैं कि जो लोग अभी बोले सर मेरे पास छोटा अमाउंट है, भैया छोटा अमाउंट है ना, हर दिन खरीदना शुरू कर दो, हर दिन खरीदना शुरू करो। राशन लाते हो ना, सब्जी लाते हो ना, दूध लाते हो ना, जब वो काम कर सकते हो तो फाइनेंशियल गोल के लिए अपना आप एक ट्रेड क्यों नहीं ले सकते? तो आप बोलोगे सर बाई सेल में कितना लगता है? अबे सेल मत करो, बाई तो करो, और डिलीवरी में बाई फ्री है, जो देता है उसमें करो फ्री। ब्रोकरेज से बात कर लो कि सर डिलीवरी में फ्री है तो फ्री है, तभी हम अकाउंट खुलाएंगे, ना तो हम नहीं खुलवाएंगे भैया, जा रहे हैं हम दूसरे के पास। क्लियर है? जहाँ मिले वहीं पर ही निवेश करिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। ये बात आप लोग समझ लीजिए, बार बार आता है ना, हम मुझे पता है कि वो जो कमेंट्स करते हैं ना कि सर डिलीवरी में कितना चार्ज लगता है, चाहे बाई सेल कैसे करें, ठीक है उनका कहना। तो जस्ट लाइक स्टॉक की तरह इसमें कोई और महाभारत नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो बस सिंपल आप क्या है, एक स्टॉक खरीदिए भैया, तीस रुपये, बारह रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये, चालीस, डेढ़ सौ, दो सौ का स्टॉक है भाई। जितना निवेश करना है आप मन में बना लीजिए कि भैया बाईस ट्रेडिंग डे होता है एक महीना में, बारह रुपये में मिल रहा है ना कई है स्टॉक एफ एम जी है, तीस रुपये में देखिए ना कितना मिल रहा है, चालीस में तो कितना ETF आ जाता है स्टॉक गिनती का, खरीद लीजिए, क्या प्रॉब्लम है, इतना सस्ता खरीदे ना भाई। रजनीगंधा खरीदने जाइएगा तो पच्चीस रुपया लगता है, ठीक है।
तो इसीलिए मैं जो कह रहा हूँ उस बात को समझने की कोशिश करिए। तो ये इच्छा होना चाहिए। मैं जो कहना चाह रहा हूँ ना दोस्तों, इच्छा बहुत है, जोश बहुत है, लेकिन सही जगह लगाने की क्षमता होनी चाहिए। तो जो आपके पास एक एक्सक्यूज है ना, एक मतलब क्या बोले, निगेटिविटी है ना, एक नकारात्मक आपके जो दिल में बैठ रखा है ना कि सर जो पैसे वाले लोग हैं वही निवेश करेंगे, हम कहाँ से करें। अरे भाई उसने पैदा लिया सोने का चम्मच से, इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप चम्मच से खाना छोड़ दो, ठीक है। चलिए मानते हैं कि उसका किस्मत था कि उसके पास लाखों करोड़ों है, लेकिन ये मेरा किस्मत है कि मैं लाखों करोड़ों कमा सकता हूँ। ऐसा सोच के आगे बढ़िएगा ना, बहुत आगे जाइएगा, ठीक है। तो अब आते हैं हम अपने स्ट्रेटजी पे। अब समझ गए, पर डे खरीदिए, दो चार खरीदिए, सौ रुपये लगाइए, पचास रुपये लगाइए, लगाइए, एक नशा बनाइए, एक हैबिट बनाइए। जब ये हैबिट बनेगा ना, आपको मजा आने लगेगा। एक कंपनी का मत खरीदिए, निपॉन का मत खरीदिए, निपॉन का खरीदिए, एसबीआई का खरीदिए, एचडीएफसी का खरीदिए, आईसीआईसी खरीदिए, एक्सिस का खरीदिए, यूटीआई का खरीदिए। अरे भाई खरीदिए, ये सब अलग अलग कंपनियां हैं जो ETF बनाती है सर। नाम नहीं आता मैं बताता रहूँगा भाई, मैं किस लिए बैठा हूँ। मैं बोला हूँ ना कि मैं आपको टॉप नहीं करवाऊंगा, लेकिन इतना है कि आपको गिरने से जरूर बचाऊंगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि मैं एक दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, नहीं भाई, लाइफ टाइम जुड़ा रहूँगा, क्योंकि भैया यूट्यूब से पैसा भी मिलता है मेरे को <laughs> अब मिलने लगा है। तो चलिए कोई नहीं, तो टेंशन नहीं लेना है। तो हाँ, अब हम आ जाते हैं, समझ में आ गया कि मार्केट में पैसा कैसे लगाना है। जब आपका धीरे धीरे अमाउंट थ्री फिगर से फोर फिगर में आएगा ना, तो आपको अच्छा लगने लगेगा, तब आप लगेगा कि हाँ अब थोड़ा सा ठीक हो रहा है। जब फाइव फिगर में आएगा ना, तब आपको स्विंग ट्रेडिंग करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। हो सकता है कि फोर फिगर में ही आप फोर फिगर समझ गए ना, फोर फिगर मतलब हो गया आपको हाँ, मतलब हज़ार से समझ लीजिए निन्यानवे हज़ार तक, ठीक है, उसको फोर फिगर, और फाइव फिगर लाख से, सिक्स फिगर दस लाख से ऊपर, ठीक, सेवन फिगर करोड़पति हो गए भाई, ठीक है। तो मैं भी सेवन फिगर का भी रेशियो में नहीं पहुंचा हूँ, पहुंचने पहुंचूंगा उस दिन अपना इंट्रोडक्शन दूंगा, अदरवाइज अभी से बोल के कोई फायदा नहीं है, नहीं तो वही बात हो जाएगा, नाचना आवे आंगन टेढ़ा, ठीक है दोस्तों। तो आप पहले थ्री फिगर तक लाइए, फिर फोर फिगर में लाइए। जब फोर फिगर आ जाएगा ना, जैसे पचास साठ हज़ार आ जाएगा ना इसमें, तब आप हल्का हल्का स्विंग करना शुरू कर दीजिए। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका निवेश सही है। जब निवेश सही हो ना तो ही आप आगे बढ़िएगा, तब आप क्या ना ऑटोमेटिक है कि आपका वो खरीदने का जो है ना वो पावर बढ़ता जाएगा। छोड़ दीजिए, एवरेज हो रहा होने दीजिए, उसके लिए मत टेंशन लीजिएगा, क्योंकि आपको बेचना ही नहीं है, लॉन्ग टर्म भी हो जाएगा, क्योंकि उसमें पैसा आपके पास आ जाएगा हाथ में, ठीक है। अब हम आते हैं कि अब स्विंग कैसे करें। चलिए आपके पास पचास हज़ार से ऊपर हो गया, चाहे बीस हज़ार तीस हज़ार हो गया, तो अब आप स्विंग करना चाहते हो तो स्विंग करिए, किसने मना किया। अब मान लीजिए एक मैं यहाँ चार्ट खोल दिया, ये आपको जून से लेके यहाँ तक है, मान लीजिए आपको थोड़ा सा नज़दीक कर देते हैं, ये मान लीजिए आपको चौदह परसेंट का रिटर्न दे दिया, ठीक है। अब स्विंग में आप सोचिएगा कि हम चौदह परसेंट का रिटर्न ले लें, आप कभी नहीं ले पाइएगा, चाहे पंद्रह परसेंट है, आप ज़िंदगी में कभी नहीं ले पाइएगा। क्लियर है बात, क्लियर है? आप कभी भी नहीं ले पाइएगा। तो पूछेगा सर ये तो गलत बात है। भाई देखिए अब आपको मैं समझाता हूँ, आप बाजार जाते हो राशन लेने, ठीक है, सेठ दुकान में इतना राशन रहता है, क्या वो सारा राशन आप ले लेते हो? उठा नहीं पाइएगा, समझ गए ना। तो जितना भूख हो ना उतना ही राशन लेते हो, और जितना पैसा हो उतना ही आप अपना मार्केट में मुनाफा उठा पाते हो। ये क्लियर सी बात है, इस चीज़ को आप समझिए।
नहीं समझिएगा, भोगते रहिए, इधर उधर ना घूमते रहिए, मतलब मेरे को कोई उसमें वो नहीं है। लेकिन इसमें आप ये देखिए सत्रह परसेंट है, सत्रह परसेंट आप कभी नहीं उठा पाइएगा। लेकिन मैं इतना गारंटी देता हूँ कि नौ परसेंट कोई छुड़वा नहीं सकता आपको। और बोलिए, नौ परसेंट का गारंटी लेता हूँ, सत्रह परसेंट का नहीं लेता हूँ। बारह परसेंट जब थोड़ा सा फाइटर हो जाएगा ना तो बारह परसेंट तक की गारंटी ले लूँगा, पंद्रह और सत्रह तो मैं आपका नहीं ले पाऊँगा, क्योंकि किसी को नहीं पता है कि टॉप कब कहाँ बनता है और बॉटम कहाँ बनता है। जिसको पता है ना उसको हाथ जोड़ कर प्रणाम कर लीजिए और वहाँ से जितना जल्दी हो ना निकल लीजिए, जितना जल्दी हो निकल लीजिए। आज टॉप बॉटम बता रहा है, कल बोलेगा अकाउंट नंबर देके कि मेरे में पैसे ट्रांसफर कर दो। जितना जल्दी हो भाई निकल लीजिए, टॉप बॉटम के चक्कर में मत पड़िए कभी भी। वीडियो लंबा हो रहा है, जो पुराने हैं निकल जाइए, नए वाले को समझा रहे हैं। <laughs> ठीक है, तो आप लोगों के सामने क्लियर है कि नौ परसेंट मैं आपको दिलवा दूंगा। इसके लिए सिंपल है कि आप मान लीजिए किसी भी जगह यहाँ बाई कर लिए, चाहे यहाँ बाई कर लिए, चाहे यहीं बाई कर लिए, आपका तीन परसेंट निकलता है, आप उसमें से निकल जाइए। क्लियर? जिस दिन निकलता है, मान लीजिए आज एक तारीख को है, सपोज करिए कोई भी डेट है, एक तारीख को आपको तीन परसेंट मिल गया, आप उसमें से स्विच कर गए, सेल कर दिए। अब आप क्या करिएगा, क्या करिएगा, मार्केट भाग रहा है, गिर रहा है, बढ़ रहा है, कोई मतलब नहीं, उस दिन ट्रेडिंग छोड़ दीजिए, ये डिसिप्लिन है। अगला दिन दो तारीख, किसी भी, क्योंकि ये क्वांटिटी आपके पास है नहीं, खुलता है किसी भी रेट पे, आपको जहां समझ लगता है वहां बाई कर लीजिए, फुल गारंटी के साथ वहां बाई कर लीजिए, किसी भी रेट पे, सीएमपी रेट पे कर लीजिए। क्लियर? बाई जब भी करिएगा लिमिट लगा के, लिमिट ऑर्डर लगा के करिएगा। और कोई भाई बोल रहा था ना कि सर एएमओ में कैसे करते, तो भाई एएमओ का वीडियो ना अभी चार दिन पहले लाए हैं, थोड़ा सा विजिट कर लीजिए प्लेलिस्ट को, नहीं तो बार बार एक ही चीज़ को कैसे रिपीट करें, नहीं मिलेगा तो हम फिर बता देंगे। तो लिमिट ऑर्डर में लगा के उसको अगेन बाई कर लीजिए। क्लियर है? नीचे जाता है तो फिर तीन परसेंट जब आप एवरेज करना हो या दूसरे अकाउंट में खरीदना है, तब आपको तीन बजे से मूड बनाना है, दोपहर का तीन। भैया SHARE MARKET में बीस मिनट से ज़्यादा मत दो, कुछ नहीं रखा हुआ है इसमें, बीस मिनट दे दिया SHARE MARKET आपका है, ज़्यादा दोगे तो सब झाड़ू मार के ले जाएगा, नहीं तो फिर ट्रेडर बना देगा, डेली का कमाओ डेली का खाओ, दिहाड़ी मजदूर बना देगा। तो इसीलिए तीन बजे के आसपास बैठिए, मार्केट देखिए, डिलीवरी पोजीशन देखिए, तीन बीस में इंट्राडे खत्म होता है, उसके बाद आप अपना व्यू बना लीजिए कि हमको बाई करना है कि नहीं करना है। क्लियर है? और तीन पच्चीस में आपका ऑर्डर कट जाना चाहिए, कट जाना चाहिए साहब। क्लियर है? जो एवरेज करने का सोच रहे हैं या फिर दूसरे अकाउंट में बाई करने का सोच रहे हैं, उनका तीस, ए, तीन पच्चीस में ऑर्डर कट जाना चाहिए, ये एकदम कंफर्म है। क्योंकि जैसे तीन तीस हो जाएगा ना, उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते हैं, उसके बाद आप बैठ के सर खुजलाइए चाहे कुछ करिए, कुछ नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए बस आधा घंटा SHARE MARKET को दीजिए, आपको SHARE MARKET बहुत अच्छा रिटर्न बना के देगा। आपके साढ़े तेईस घंटा के काम के बदले ना वो आधा घंटा आपको पैसा बना के दे देगा। ये कॉन्फिडेंस के साथ आपको मैं बता रहा हूँ। और मत इसमें ज़्यादा फंसीए, SHARE MARKET बहुत अच्छा है, आपका हर चीज़ पूरा करेगा, लेकिन पूरा दिन बैठ के देखिएगा ना तो हीरा भी ना पत्थर लगने लगता है लास्ट में, इतना डाउट हो जाएगा ना। और इस मार्केट का डाउट जो है ना सर, कोई क्लियर नहीं किया है, खत्म नहीं होता है, समझे। अब वही बोलिएगा कि रेल का पटरी आगे जाके जुड़ा हुआ दिखता है दूर में, मतलब देखिएगा ना तो आगे जाके लगेगा कि जुड़ गया। अब इसका यही मतलब है कि हम कूद जाएं, उसी तरह इस मार्केट को जितना आप निहारिएगा, जितना आप खोजने का कोशिश करिएगा, उतना ही मार्केट आपको कंफ्यूज करके रख देगा। और इस मार्केट को जितना आप सिंपल ले लीजिएगा, एक नॉर्मल भाई दोस्त यार इसके तरह ले लीजिएगा, ये मार्केट आपका हो जाएगा। बस इतना ही लास्ट में आपको बोलना चाहता हूँ। बाई सेल का बता दिया, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। कोई ऐसा आपको ना चार्ट देखना है ना कुछ देखना है, बस आपको भाव देखना है। इस मार्केट का भगवान है तो भाव है और भाव को ही समझना है। डाटा NSE के अलावा किसी का नहीं देखना है। जितने भी प्राइवेट जो भी हैं सब NSE से डाटा लेते हैं और फिर अपने आप को ग्रो करते हैं। क्लियर हो गया? दो तीन चार पांच चीज़ आपको मैंने बता दिया। सिंपल आदमी कैसे घुसे, सिंपल आदमी कैसे पैसा लगाए, सिंपल आदमी कैसे ट्रेड करे, सिंपल आदमी कब प्रॉफिट बुक करे और किस पे भरोसा करे। भैया मार्केट का ना निचोड़ के रख दिया सामने, समझना आपका काम है, ट्रेड करना आपका काम है, पैसा बनाना आपका काम है, इन्वेस्ट करना आपका काम है। ये सारे काम आपके हैं। मैं सिर्फ आपको एक गाइडलाइन दे सकता हूँ, मैं ना आपके अकाउंट में पैसा डाल सकता हूँ और ना मैं आपसे मांग सकता हूँ। क्लियर है? एकदम ठोक बजा के कड़े कड़े वर्डों में बोलना बहुत अच्छा है, क्योंकि फाइनेंशियल चीज़ जो होता है ना, जितने साफ लफ्जों में बात हो ना, समझ में अच्छा आता है। ठीक है, घुमा फिरा के बात करना भाई हम तो नहीं जानते हैं, जो जानते हैं उनसे बात कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए इतना ही कह के मैं अपनी वाणी को फिलहाल विराम देता हूँ। देखता हूँ कोई नया वीडियो, क्योंकि कई लोग बार बार बोल रहे थे, मैं बोल रहा था कि वेट करो भाई, तसल्ली करा दूंगा। ठीक है, तो बाकी जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.